गुद मॉर्निंग बच्चों कैसे हो आप सब लोग? I hope you all are fine. My name is Krupalishi Sangya and welcome to Saraswati Group of Education. बच्चों अब तक हमने Chapter No.7 के तीन पार्ट देख लिये हैं. पहले पार्ट में हमने सब्दार्ट सिखे थे, दूसरे पार्ट में हमने बागवानी Chapter का Explanation देखा था, और तीसरे पार्ट में हमने बागवानी Chapter में जो टेक्स्बूक में जो अप्यास हमने दिया गया था ना बच्चों, जो exercise पीछा दी गई थी ना, वो हमने सिखी थी. अब इस पार्ट फोर्थ में में आपको अप्यास पुस्तिका में जो जो लिखना है वो पूरा का पूरा एक्स्प्लेंड करूंगी, तो आपको अप्यास पुस्तिका में पेज नबर 31 to 35 में Chapter 7 दिखाई देगा, मैं वाक्सेट तो भेजूंगे ही बच्चों आपको, पर आ दिखना पड़ेगा, वीडियो देख रूँगे, तो आपको अप्यास पुस्तिका में जो लिखना है वो अपने आप समझ में आही जाएगा, तो अब हम सुरू करते है, Chapter 7, बागवानी, उसका पहला Question, Page 31 पे, बच्चों यहां पेज भी दिखाई देंगे, आपके अप्या 1 दिया गया है, कि निमनलिखित प्रश्णों के उतर लिखिये, तो उसमें आपको क और ख, इसे दो Question-Answer दिखाई देंगे, आपको लगएगा, तो बड़े-बड़े-बड़े Question-Answer है, पर बच्चों यह बहुत बड़े है, पर बहुत आसान है, आपको अपने मान से लिख दोंगे, पर बच्चों में आपको समझाऊंगे, पहला Question है, कौप, बच्चों यहाँ पर बीच-बीच में चित्र भी आपको नजराएंगे, राइट, कौप में प्रशना पूछा है, आप में, कि यदि आपके घर में खली जमीन नहों, तो बागवानी का सपना आप कैसे पूरा करोंगे, बच्चों जरूरी तो नहीं है कि सब का कर बड़ा बड़ा हो, तो जिसका अफर बड़ा नो हो, और उसे बागवानी बना नadenी है, तो वो कैसे अपना सपना पूरा करेंगे, तो उसका अंसर यहाँ पर दिया गए है, बच्चों, तो इस नहीं है, कि સ્વારનુ કે બસ્વાનુ મકાલ હોય એટલો જરૂરી તનુ થી હીઓ નુા કર મોટુ હોય तो घर नानु होई, छता तमने आओ बाग बनावानु होई, तो तमने ना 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 कुंडा मा छोड़ू गाडी ने तमारू सपनू पूरू करे सको छो, तो आनुचो आप बेमाव से कि यदि आपके घर में खाली जमीन ना हो, तो आप गमलों में भी पोती लगा कर बाग वान पीचे कि देखपल कैसे करते हैं, बच्चों को ये काम कैसे करना है, आपको माली को पूछना है, माली को ना मिले तो आपको के करना है, ममी को पूछ लेना है, कि ममी बाग वानी की देखपल हम कैसे कर सकते हैं, क्योंकि ममी पी तो पेड़ पोती लगाती है ना बच्चों, तो उसे अच्छे से मालूब होगा कि पेड़ पोथों की देखपल कैसे करते हैं। माली मिल जाए तो बहुत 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 बात हुई। तो उसका अंसर आएगा, question number 2 का, माली सभी फूलों को अच्छे से सज्जाते हैं। माली पोथों के साथ जो खर-पत्वार निकल आते हैं, उसे वह निकाल देते हैं। मतलब कि वह कैसे देखपल करते हैं। कि फूलों को अच्छे से सज्जाते हैं। मतलब कि आप कोई गर्डन में चाओ, जहां पर फीज हमें पेकरनी होते हैं। या किसी गवर्मेंट गर्डन में चाओ, तो वहां पर क्या होता है बच्चों, एक माली होता है, वह पूरा का पूरा गर्डन मिंटर्ण करता है। मतलब के जब पेड़ पोते हैं, उसके आसपास जो खरपत्तर, खरपत्तर मतलब के मितम ने किदूतु कि नकामों घास फूस उगी नी करतू होई, यह नहें दूर करी नाखतो होई। जे निंदर्ण काम उखतू होई, यह बदू कटिंग करना खे। यह नहीं मोट्टी बदी कातर होई, यह नहीं अथी बदू कटिंग करना खे। फूलों को सज्जाते हैं मरलब के फूल जे बदा उइगा होई ने यहने व्यवस्थित एकज शेपना बड़ावी दे राइट। एक लेनों छोड़ोएन एकदम दूर थी जोएने तो आपने बहुँज अट्रेक्टिव लागी। अटले तम्हें रोड उपर जोता सोके, रोड माँ छे वच्चेवली प्लेस होई ने अपने गोवर्मेंटे बथा फूल ने जाड़ने वैव होई पछी यहने पाणी पवामाटेनी एक गाड़ी आवे आने पाच्छाड़क माना से उई तो बथा फूल ने उपर थी जे व दूसरा माली पोदों के साथ जो खर पत्वार उगते हैं निकल आते हैं उसको वे निकाल देते हैं मतलब के नकामु घास है दूर करीना अखे छे माली बाग के आसपास बाड बना लेता है मतलब कि देखपल करने में यह भी तो आता है ना बच्चो हमें सिप लगाने से बाड पी रखनी है तो माली पेड़ पोदों को कोई जानवर आपको नुक्सान ना पहुचा दे इसलिए माली उसकी चारो और बाड भी बना लेता है तो यह तिन पॉइंट ही थे हम याद रखने है अब बचो पेस्टान करो पेस्टान करो तो आपको 32 पेस नमबर दे रहा है कि पाठ पटकर सही वाक्या पर सही का निशान लगाए ये तो सही का निशान लगाना है आपको अटले अमां तमने पांच वाक्या आपकेला छे बाड़कुल पांच वाक्यों माथी तमारे जे वाक्य तमने साचू लाके इनिव पर रैट करो नुछे तम एकज वाक्या साचू छे बाड़कुल वहासे बाग बगी चे लगाने घेली आवास्यक तथा उप्योगी ओजार ले आई बागी चे बदा बागी आप्यात नई बदा नकामा चे एक अच बागी उपराइट आउसे और ने चे त्री जा नमबर नू तेनी उपर एक उपराइट करवानू छे पच्छी आवे चे बाड़को क्वेस्चन नमबर त्रण रमे रूप पच्छी आम रेफ नी दिशानी पना पेली चे अने आपने कमर प्रव करी त्यारेक नीचे लिटी आ पेली ओई छे ए लगावी इने तमारे सब्दोने पूरा करवाना छे पती दिन, पती दिन तो नो लखाई बाड़को एनो पेलो सब्दा, पेलो छे पती दिन तो तमारे सु लगाडों पड़ छे? रेफ लगाडों कर छे? फिद आपने लखे क्वेस्च्चन danger नमबर त्रण अभिर इत तैनो question लघेलो छे बाड़कू तो पति दिन माँ आन लाग शे? के आन लाग शे? आरेफ लाग शे? का अनी चेही थिया? अम लाइन करवाने छे यह लाग शे? 100 लागसे बाड़कू तो आमा from माटे प्रति दिन लाग शे? Right? आमा आविरित्या बीजो अप्शन लागशे राइट पछे बीजो आईवू बाड़को पेरण तो पेरण आमा पण एमा जाईवू आमा बाड़को आपने जो आ बोली अन्ने आ बोली बेई बोली ने त्यारे आपने रण्यों उच्चारन संपड़ाई छे पती दिन तो एमा पण आपने आविरित्या नीचे एनू ग्रामेटिकल मिस्टेक ने सुधाईरी आपने बाड़को त्यार आपनने खबर पेड़ी के प्रती दिन प्र आटले रण्यों आपने रण्यों आपने लगवान्यों बाड़को तो आबेमा रणी द्वानी निकडे छे राइट अपने संपड़ाए छे राइट्वெरणा आटला आएँ आपने लगवान्यों छे प्रेरणा राइट्ट अभीमा थी तमारे मूखिया मैंने साचों सब्दां लगुआपने पाणों सब्दान्यों पाच्छे फोवह वरलूचे पोवथ 10 तोन लगवाए 16 अपने र्याफ પલ્પટ्ष પલોય જોથ સોં પલે વલેખીદે પરસલી તોના બલેખીકું, अपने सव उपर रेफ करवा पड़ से अने केवाई वर्षा अचिस छट्थू कम तो अपने कम तो नो बोली साकी अपने लखानू क्राम राइट तो आँ अपने क्वेस्चेन नमबर त्राण अपने रोना रूपो आब दा छे राइट के म यक रेफ आवे तो क्यारे का आड़ी क्रोस लाइन आवसे राइट बाढको तो आँ तो बोजासान हतू तुमारे पेले वाच वानू छे तमने नो समझाएन बाढको तो पेले मुकी ने जोई जानू पाशी वाच वानू इने अपने आवीरित नાलाइन करी न're बढ़ lang अपने आविरितम करी तो परवात्ती दिन था तो अपने इतो सा चुरत सी बाची शकता तो अपने इना nou थी करवानू बेमुकीन जोई जेवानु तुमने अचानक खीनो समझाईने तुमने बेमुकीन वाची न जोई जोई जोवानु के आ सूल खानों छे राइट हवे बाड़को आवे छे सब्सक्राइब के दिन लिखने बढ़को बहुत ही आसान है न कि पहले आता है समबा दूसरा मंगलवार तीसरा बूदवार चुठा गुरुवार पाचा सुक्रवार छठा सन्निवार और सात्वा रविवार यहां पर आपको सारे ते सारे वारके न लिख देने राइट अब बच्चो आता है page number 33 यहां पर विलोम सब्द चुनकर लिखना है चुनकर नहीं बच्चो यहां पर कोई option दिया ही नहीं गया है तो आपको अपने सही लिखना पड़ेगा तो पहला यहां पर चीत्र में देखते जाना राइट चीत्र में आप देखोगे तो आपको समझ में आ आपको कहां पर लिखना है पहला सब्द दिया गया है कि धीरे धीरिरे धीरों का किलोम सब्द क्या होता है तेज तेज में दोसा तो मतलब के रूची मतलब के रस देखाड़ेव कोई पण वस्तुमा राइट कोई वस्तुमा अपने इंट्रेस्ट होऊ रूची तो और रूची राइट घणाविरोती सब्दो एवा होई के जेमा अल गाडी देवा थी बिल्कुल लेन ओपसेट थाई जाई छे राइट तो आपने वस्तुमा राइट ना थी ने के वाया रूची फिर नीश्चे नीश्चे मतलब के अनीश्चे में अभी अपको बताएं बच्चो कि कोई-कोई विल्वम सब्द में सब्द वैसका वैसा ही रहता है पर विल्वम सब्द जब बनता है तो अगे अल लग जाता है तो आस्मान तो आपने में कहितना के धरती तो आकास तो आमायमस्त्य धरती तो आस्मान खुस तो उदास कोई-खुस होता है तो बिल्कुल उसका उपजिट कोई-बिल्कुल उदास होता है तो खुस तो उदास फिर यहां पे दूसरे पाट में दिया गए है प्रसन प्रसन तो दूखी कुछ मानलब के थोड दूख तो बहुत कुछ तो बहुत आवस्यक तो नवस्यक बच्चो कोई-कोई सब्द में अना लगता है राइट और पुरा का – सब्द फिर से बनाए जाता है आवस्यक अनावस्यक मतलब के बिल्कुल जरूरी नहों ऊपयोगी तो अनूपयोगी यसा लिखना है बचो आपको और फिर दीन दिया गयां तो दिन तो राट बचा विल्म सब्सक्त है में आ गए ना बहुत आसान थे आपको एक चीज जो यहां पर दिये गए उससे पूरा उल्टा ही सोच रहा है उल्टा सोचोंगे तो विलम सब्द अपने आप मिल जाएगा तो विलम सब्द देख लिए है अब कहानी पुरी कीजिए बच्चों यहां पर कहानी दी गई है तो बच्चों आब हम कहानी देंखेंगे यहां पर पिच्चर में देखो गए कि कहानी कैसे लिखते हैं हमें पुरी-पुरी कहानी आपको पढ़कर सुना थी यह कहानी हमें टेक्स्वूक में नहीं दी गई है यहां पर एक्टिविक्टी के पार्ट में दी गई है राइट तो राइट तो हमें क्या करना है तो कमला दिया गए है बचो तो कमला से हमें पताब चलता है कि वह एक लड़की का नाम है तो हमें लिखना है कि कमला एक 10 साल की फिर यहां पर की भी दिया गया है तो हमें अच्छा से मालूम पड़ जाएगा कि यहां पर लड़की ही आएगा तो इसके answer में पहली blank मेंगा लड़की, उसने घर के अंगानी में क्यारी बनाई थी बचो, कमला ने अपनी क्यारी में आप यहाँ पर कोई भी फुल के नाम लिख सकते हो, पर इससे पहले आपको पुरी की पुरी कहानी पढ़नी पड़ेगी बचो, यहाँ पर देखो आगे क विल्ट के लिखा है तो हमें और नहीं लिखना है क्योंकि एहां पर कहानी में आंगे नाम दिया गया है वी अहां पड़े gylai आणरी झाले है दूसरी लगाएं यह झायय गुलापके पोधों पर खाली जग्या खेलाएं अब गुलापका गुमला लगा होगे तो उसमें हम थोड़ी नाएगे बच्चो राइट तो गुलापका फूल ही आएगा न तो यह वहाँ पर लिखना है कि पोधों पर फूल खेलाएं कुण से चीज खिल सकते है, fully ही तो खिल सकते है न?, काटे तो नहीं open सकते है तो वहां पे हमें, full ही लिखना है तो तीसरी ब्लेंक में अएगा फुल ओ को देखकर कमला खुछ हो गयी, फिर पहले इन ब्लेंक दी गए है ब्लेंक एक छोटा भाई aggi था एक छोटा भाई था पिष का? उसका मतलब की कमला का तो यहां पे आपको लिखना है उसका एक छोटा भाई था वहो बहूत सरारति था बच्चों वह बहूत सरारति था तो यहां पे कोई बलंक दी गई नहीं है सही सेंटेंस देख दीया गुया थाक देखके खहल में सुंदर फूर तोड लिया मतलब सुंदर पर यृक WAT SHP ऐने ने भगी चमाथें चुल दने बढ़े को अधिक्ल अग्दी यह कोटा घुँट खहल कोटी यह सब्ली शतक्र C कमला पीछे का पेस बच्चो कमला की माने उसके भाई को बहुत डाटा राइड बच्चो यहां पे मैंने अभी-भाई जो ब्लेंक पड़ी उसमें एसा आंशर आएगा कि यहां देखकर कमला रोप पड़ी उसके भाई ने फूल तो दिये तो कमला बिचारी रोप पड़ी थी तो यह जो लास्ट वाली ब्लेंक थी उसमेंगा रो पड़ी फिर पीछे पेस्ट रन करो कमला की माने उसके भाई को बहुत डाटा उसके अंसर में डाटा आएगा कि हमें फुल पत्ते नहीं तोड़ी ने चाहिए यह भाई उस्वाच करते हैं इंचे हर्याले फेलते हैं बच्चो कुछ एक्स्ट्रा सोचिना हमें हमें खुद ही कहानी पुरी बनानी है तो इसके आगा के कौन-कौन से सब्दा आएंगे वह में खुद ही सोच करके लिखना है तो बच्चो यह थी हमाई कहान मचाया ना येस इसके बात आपको अमबक पाट में दे दी थी तो अब आपको इसे नहीं करना है तो पर अपने समझा नहीं था बच्चो इसलिए आपको भी समझना आती पड़ेगा निचे दी गए पेडों के विशे में तिन-तिन वाक्या लिखे मरल्पी बच्चो पहला पेड़ दिया गया है वो केल का पेड़ दिया गया है केल मरलब के केड़नों ज़ाड में खेड़ा आवेशे रैट बढ़को तो केड़ना ज़ाड म VAN CANNING लटका ह default तो तमारे गेडें ना जाट वी से 5 चार्ब्समें से कर्हें चार कांच वाकिय लखवाना जहें है अंग पेलू वाकिय छे क्ली के पत्ते बहुत बड़े होते हैं तो उसफलिके पत्ते काल प्योग प्योग होता था पत था बजो तो उकेल के पत्ते बहुत उप्योग होते हैं वो पूजा में भी काम आते हैं उसका मंदब बनाते हैं बचो और साउत में तो इसके पत्तों का बहुत सारा उप्योग होता है उसके पत्ते में वो लोग खाना खाते हैं या कोई छोटा मुटा उससे काम करते हैं राइट उसके यहां आज नेट में सर्ज करना कि कियलका पेड कैसा होता है उसके पते भी बहुत बड़े-बड़े होते हैं वह रुख्स बहुत ही उच्जा होता है आपने बच्चो नारेली का पेड देखा है ना तो वह कितना उच्जा होता है बस उतना ही उच्चा होता है यद केल का पेड यहो रुक्स में एक गुच्छे में कई सारे केले होते है एक गुच्छा होता न बच्चो उसमें कई सारे केले होते है यह मतलब के आपड़े गुजरती मैंने आपड़े लुम कहिए। एक केडा नी लुम मा आपड़े जोए तो मिनिमाम 10 ती 15 तो केडा होई है छे। तो कोई लुम ना नी हो तो एमां 8 नुव होई छे। पर भाड़को घणा बधा केडा आपड़े एक लुम मा जोवा मड़े है तो रुक्ष में एक गुछे में कई सारे केले होते हैं यह अगाँ कैला है ना लोजह कूछ उसको खाने हुमें नुकसान होते हैं बर यह बहुत पोस्टीक होता है केड़ा खावाती सकती पमड़ाए चालए सर्धी दोई छे राइट पनाती से खाऊ तो सर्दी थाई ने बाकी रोजनों एक खाऊ तो सर्दी थाई नहीं राइट तो बड़को आतो थे केड़ा ना जाड विसे नी जान करी अवे आपर बजुना पेज मावई आ जाई अवे तमने ये नौ पेज देखाई छे नौ उजार रहे थे ये पपीते का पेड़ है तो यहां पे पपीते लटक रहे है तो इस पेड़ में तो पपीते लगे है तो हमें अच्छे से पता चल जाएगा कि ये पपीते का पेड़ है राइट किसी को ये नारियल लगेगा बच्चो पर ये नारियल नहीं है नारियली के जो पान मैं आपको परकृसर कि युचार comment में आपको परक्रस्षिनाती हूं कि पॉपीता एक पोश्टिक-फरल साइश और हमें पपीते से पर्फिटामिन मिलता था याच विया राट कि तो के तो पुपीते एक पोश्टिक-फरल है दूसरा इसमें विटामिन अ पर पूर मात्रा में होता है विटामीन ए उसमें कुट कुट कर फरा होता है मनलब के ठासी ठासी नेमा विटामीन ए फरेल होई छे और विटामीन ए आपड़ी आख माटे बहुस फाइदा काय रख छे राइट तो आपड़े पपयू खावु जो है बाड़को राइट अने प पपयू 3 कलर मा होई पेला पाक्यू ना होई त्यारे लिला कलर नू होई पाकी जहे अठर थनुपक यहां धाजनु थाय कुला कराई physicists थाई पेला लेलू होई पाँठीी केशरी थाई चे राइट तो बढको यहां हरे तथा monsieur पीले रङग मिलता है पपी तेकाई-टूकी वह मसाले वाला पान अता है न बच्चों तो उसमें टूटी-फूटी जो होता है न बच्चों, आपने देखें हो गिए रेड कलर की, अब तो अब कई सारे रंगों की टूटी-फूटी बजार में मिल रही है, तो बच्चों आपने कभी सोचा कि टूटी-फूटी कैसे बना जाती है तो यह पपिते की टुटी-फुटी भी बनाई जाती है और उसको पान में डालते है तो बहुत स्वादिस्ट लगता है तो बचो यह तो पेड़ के बारे में जहनकारी हमें मिल गई अब हमें क्या करना है कुछ नहीं करना है बचो पुरा चप्टर पूरा हो गया जढ करना है